तैमूर फार्मिंग में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपका दोस्त तनवीर शेख। फिर आए आपके लिए कुछ खास लेके। दोस्तों, आज जानेंगे तालाबों के लिए उपयुक्त मछलियों की प्रजातियाँ। तो चैनल पर नवे आओ, चैनल को सब्सक्राइब करने नीचे लाल बटन अपने बेल आइकन भी दिया है। अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो फॉलो करना ना भूले और वीडियो को लाइक और शेयर तो बनता है दोस्तों, ताकि किसी का फ़ायदा हो। चलिए दोस्तों, आज का मुद्दा पूरा आपके सामने क्लियर करते हैं। तालाबों के लिए उपयुक्त मछलियों की प्रजाति की बात करें तो इंडिया में फ़िश पॉन्ड में फ़िश फ़ार्मिंग करने के लिए अधिकतर तौर पर मिश्रित मछली पालन प्रणाली को अपनाया जाता है। जैसे कि नाम से ही स्पष्ट इस सिस्टम के अंतर्गत दो या दो से अधिक मछली की नस्ल का पालन एक फ़िश पॉन्ड में आसानी से किया जा सकता है। वैसे वर्तमान में इस सिस्टम के अंतर्गत इंडिया में फ़िश फ़ार्मिंग करने के लिए चीनी मछलियों को और इंडियन मछलियों को एक साथ तालाबों में रखा जाता है। तालाबों के लिए उपयुक्त मछली पालन प्रणाली में इंडिया में बहुत बड़े पैमाने पर मिश्रित मछली पालन प्रणाली के अंतर्गत इंडिया कार्प जैसे कटला, रोहू और मृगल को और चीनी carp, silver carp, grass carp और एवं कॉमन कार्प को उद्यमियों को द्वारा अपने फ़िश फ़ार्मिंग का हिस्सा बनाया जाता है। तालाब के लिए उपयुक्त मछली की प्रजातियाँ कैटला फ़िश। तो दोस्तों, कतला फ़िश के बारे में बात करेंगे हम तो कतला फ़िश भारत की सबसे तेज़ी से बढ़ने, बढ़ती हुई मछलियों की प्रजाति में से एक प्रजाति है, जिसे तालाबों के लिए उपयुक्त माना जाता है और इसका वितरण व्यापार रूप से भारत के अलावा नेपाल, पाकिस्तान, बर्मा और बांग्लादेश में किया जाता है। इस मछली की आदत पानी के ऊपरी सतह पर रहने की होती है, जहां ये कटला मछलियां पानी में तैरती हुई सूक्ष्म जीवों का शिकार अपने भोजन के लिए करती है। कटला प्रजाति की वयस्क मछली मछलियां अधिकतर प्लवक का ही भोजन करती है, लेकिन कभी-कभी पानी में सड़ने गलने वाले मैक्रो वनस्पति, पादप, प्लवक और छोटे-छोटे घोंघों को भी अपने भोजन में प्रयोग किया जाता कर लेती है। इस पर मछलियाँ अपनी उम्र के दूसरे साल में परिपक्व होती है और इस प्रकार की मछलियों में इनके बॉडी के भार के अनुसार प्रति किलो सत्तर हज़ार से अधिक अंडे देने की क्षमता होती है।
वर्ष ऋतु में इस प्रकार की मछलियाँ प्राकृतिक रूप से अभिजन, अभिजनन करती है या किसी नर मछली के संपर्क में आने के बाद भी ये अभिजनन करती है। कटला प्रजाति की मछलियाँ फ़िश पॉन्ड में अभिजनन नहीं करती। हालाँकि मछली के बीज को तालाबों में आसानी से पाला जा सकता है। मिश्रित मछली पालन प्रणाली में इस प्रकार की मछलियाँ का, मछलियों का भार एक साल में ही एक किलो होता है। अब बात करेंगे हम रोहू मछली। रोहू मछली की प्रजाति भारत, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान और ब्रह्मा की नदियों में प्राकृतिक रूप से निवासित होने वाली प्रजाति है। यह मछलियों की प्रजाति भी तालाबों के लिए ठीक मानी जाती है और वर्तमान में रोहू फ़िश की यह प्रजाति विश्व के अनेक देशों जैसे Sri Lanka, Japan, Mauritius, Malaysia, Philippines, Thailand इत्यादि में फैल चुकी है। साधारणतया रोहू फ़िश जलीय परिस्थितिकी तंत्र में स्तब्ध क्षेत्र में निवासित होती है और पौधों और वेजिटेबल के कतरों से अपना पेट भरती है। अब बात करेंगे कटला फ़िश के जैसे ही रोहू फ़िश भी नदियों में अभिजनन करती है या फिर नर मछली से संबंध स्थापित करके इन मछलियों की प्रजाति में अभिजनन की क्षमता अपनी उम्र के दूसरे वर्ष में आती है और कटला फ़िश की तरह रोहू फ़िश भी फ़िश पॉन्ड में प्रजनन नहीं कर सकती। रोहू फ़िश में एक अभिजनन सीज़न के दौरान दो लाख से तीन लाख के बीच अंडे देने की क्षमता होती है, लेकिन यह निर्भर करता है कि मछली के आकार पर। रोहू फ़िश अप्रैल से सितंबर महीने के बीच अंडे देती है। नदियों से मछली का बीज लेके रोहू मछली का पालन फ़िश पॉन्ड में आराम से किया जा सकता है। फ़िश पॉन्ड में इन रोहू मछलियों को पालने पर इनका वज़न एक साल में लगभग 900 ग्राम होता है। अब हम बात करेंगे मुर्गल मछली की। मुर्गल मछली की प्रजाति भी भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, वर्मा इत्यादि की नदियों में पाई जाती है। मछलियों की प्रजाति का मुख्य भोजन हरी शैवाल, डायटम, सड़ी गली सब्ज़ी, कीचड़ इत्यादि है। चूँकि मृगल फ़िश निचले सतह पर पाई जाने वाली जीवाणुओं का सेवन करती है, इसलिए एक ही फ़िश पॉन्ड में रोहू फ़िश और कटला फ़िश के साथ साथ इनका पालन करना उपयुक्त माना जाता है। मृगल फ़िश एक या दो साल में परिपक्व होती है। यह निर्भर करता है उस स्थान की कृषि जलवायु की परिस्थितियों पर। मृगल फ़िश में 12 लाख से 15 लाख तक अंडे देने की क्षमता होती है। इनके अंडे देने का मौसम दक्षिण पश्चिम मानसून की अवधि से अवधि के साथ जुड़ा हुआ है। यह भी कतला और रोहू की तरह तालाब में अभिजनन नहीं कर सकती। यह मछलियों की प्रजातियाँ एक मौसम में दो बार अभिजनन कर सकती है। फ़िश पॉन्ड में मृगल फ़िश को अब पालने से एक साल में इनका वज़न एक किलो हो जाता है। अब हम बात करेंगे सिल्वर कार्प मछली की। सिल्वर कार्प फ़िश साधारणतया दक्षिणी मध्य चीनी, चीन और सोवियत संघ के रोवक्स बेसिन में पाई जाती है, जहाँ से इनका प्रतिरोपण भारत प्रशांत क्षेत्र में होकर भारत में भी हुआ। यह प्रारंभिक रूप से यह मछलियों की प्रजातियाँ सतह निवासी यानी कि पानी के ऊपरी तरफ़ और प्राणीमंद प्लवक को अपने भोजन के रूप में प्रयोग करने वाली प्रजाति है, लेकिन धीरे धीरे यह पादप प्लवक को भी खाने लगी है। सिल्वर कार्प फ़िश को फ़िश पॉन्ड में पालने पर खली, चावल के भूसे का मिश्रण इत्यादि खाने के तौर पर दिया जा सकता है। यह सिल्वर कार्प फ़िश भी अन्य मछलियों की तरह फ़िश पॉन्ड में अंडे नहीं देती। हालाँकि हाइपोपिसेशन सिस्टम के माध्यम से यह वर्ष ऋतु में ऐसा कर सकती है। इनमें अंडे देने की क्षमता मछलियों के आकार पर निर्भर करती है, लेकिन सिल्वर कार्प फ़िश प्रजाति की एक मछली डेढ़ लाख से तीन लाख तक अंडे देने की क्षमता रखती है। भारत में इन मछलियों को वयस्क होने में चीन के मुकाबले कम समय लगता है। जहाँ चीन में ये मछलियाँ दो से छः वर्ष में वयस्क होती है, वहीं इंडिया में डेढ़ से दो वर्ष में ही वयस्क हो जाती है। इस प्रजाति के नर मछली मादा मछली के मुकाबले जल्दी वयस्क होती है। मिश्रित मछली पालन प्रणाली में सिल्वर कार्प फ़िश का भार एक वर्ष में डेढ़ किलो तक हो जाता है। अब बात करेंगे ग्रास कार्प फ़िश। मछलियों की प्रजाति में ग्रास कार्प नामक प्रजाति भी उत्तरी दक्षिणी चीन और सोवियत संघ के खाबरोवस्क बेसिन में पाई जाने वाली प्रजाति है। ग्रास कार्प फ़िश प्रजाति की मछलियाँ जैविक नियंत्रण में जलीय खरपतवारों की उपयुक्तता के कारण इस प्रजाति का पूरे विश्व में व्यापक रूप से प्रत्यारोपण किया गया है। प्रारंभिक दिनों में ग्रास कार्प फ़िश भी प्लवक जीवों को अपने खाने हेतु शिकार बनाती है और फिर धीरे धीरे मैक मैक्रोफिट्स को खाने शुरू करती है। इस प्रजाति की मछलियाँ अधिक भोजन करने वाली होती है, इसलिए इनको सब्ज़ी या अन्य खाद्य सामग्री जैसे घास, पत्ते इत्यादि भी खाने के तौर पर दिए जा सकते हैं। इंडिया में ग्रास कार्प फ़िश प्रजाति की मछलियों को वयस्क होने में लगभग दो साल का समय लगता है। इस प्रजाति की साढ़े चार किलो से सात किलो के बीच की मछलियाँ एक अभिजनन में लगभग छः लाख से आठ लाख के बीच अंडे देती है। हालाँकि इस प्रजाति की मछलियाँ का भार एक साल में कितना होगा ये सब मछली के खान पान पर निर्भर करता है, लेकिन एक अनु अनुकूलतम वातावरण में एक साल में ग्रास कार्प फ़िश का भार पाँच किलो तक का हो जाता है। अभी हम बात करेंगे कॉमन कार्प फ़िश की। कॉमन कार्प फ़िश की प्रजाति रशिया के एक शीतोष्ण क्षेत्र मुख्य रूप से चीन में पाई जाती है, लेकिन अब कॉमन कार्प फ़िश भी दुनिया भर में अधिकतर तौर पर तौर पाई जाने वाली मछलियों की प्रजाति में से एक है। यह मछली निचली सतहों पर पाई जाने वाली एक सर्वाहारी मछली, लेकिन मुख्य रूप से कॉमन कार्प फ़िश सड़ी गली वनस्पति इत्यादि को खाकर अपना पेट भरती है। यह अपने खाने के लिए लगातार निचले स्तर पर ही विचरण करती है। इस मछली की इसी आदत के कारण इसको अन्य मछलियों के साथ पालने में कोई दिक्कत नहीं आती। वैसे common carp fish grass carp द्वारा उत्पादित मलमूत्र भी खाती है। इसका वज़न कितना होगा यह सब भंडारण के घनत्व और अनुपूरक खाने पर निर्भर करता है। उष्णकटिबंधीय वातावरण में यह मछलियों की प्रजाति अर्थात कॉमन कार्प फ़िश को दो साल में दो बार अंडे देती है, जिनका समयकाल जनवरी से मार्च और जुलाई अगस्त होता है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में यह मछली एक साल में वयस्क हो जाती है और मिश्रित मछली पालन प्रणाली में कॉमन कार्प फ़िश का वज़न एक साल में एक किलो होता है। तो दोस्तों, आज हमने जाना तालाब की मछलियाँ कौन-कौन सी होती है और उनके क्या-क्या गुण विशेष होते हैं, तो कौन सी मछली हमें हमारे तालाब में पालनी चाहिए, इसकी मालूमात आपको अच्छे से हो गई होंगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होंगी। वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक करें, शेयर करो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं हूँ आपका दोस्त तनवीर शेख, तैमूर फार्म में आपका स्वागत है। Thanks for watching दोस्तों।